हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का vivek Mishra trading मेरे सेमेस्टर। हम लोग जिस कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं पीसी ज्वेलर्स लिमिटेड है। अभी मैंने आपको छः दिन पहले ही दोस्तों इसके बारे में समझाया था, इस शेयर के बारे में। ये देखिए, ये रही इसकी वीडियो, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। ये रही, सिक्स डेज़ पहले हम लोगों ने डिस्कस किया था इसको, पीसी ज्वेलर्स को, और तीस रुपये पे trade कर रहा था और अभी एक हफ्ते में ही दोस्तों हम लोगों को इसने चालीस परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दे दिया है। हम लोगों ने इसको अच्छी जगह देख लिया था, तीस रुपये के राउंड अच्छे जोन में हमको ख़रीदने को मिल गया और उसके बाद से जो रैली है वो काफ़ी शानदार बनी हुई है। तो अब आगे के क्या टारगेट होंगे और हम लोग क्या इसमें टारगेट प्रेडिक्ट करके चल सकते हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जिन लोगों ने इन्वेस्टमेंट बना के रखा है इसमें वो होल्ड करके चल सकते हैं, पर कहाँ तक वो सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में पता लगने वाली हैं। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा ताकि आपका कोई पार्ट मिस ना हो। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। जो चैनल पर नया हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे हम लोग के दो चैनल है दोस्तों, एक sharemarket से रिलेटेड, एक क्रिप्टो करेंसी से। दोनों का लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो फटाफट ज्वाइन करिए और वहाँ पे आप मेंबरशिप भी ले सकते हैं। वीआईपी मेंबरशिप लेने के साथ ही दोस्तों वहाँ पे मैंने वीआईपी नाम रख रखा है मेंबरशिप का, और आप 150 पे करके 30 डेज़ के लिए जो भी आपको किसी भी शेयर से रिलेटेड कोई भी डाउट है वो आप पूछ सकते हैं। चाहे वो आपको किसी शेयर में इन्वेस्टमेंट करना है या किसी में आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है उसमें क्या अभी होल्ड करना चाहिए या आगे की क्या टारगेट हो सकते हैं, कैसी कंपनी है, सारी चीज़ों डिटेल में आपको वहाँ पे मैं एक्सप्लेन कर दूंगा और अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी रखता हूँ, तो उससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा। एक तरीके से आप तो खुद हैं ही उस शेयर को संभालने के लिए, आपको एक अलग से गाइड भी उसमें मिलने वाला है, तो ज़रूर से। और यहाँ पे भी मेंबरशिप आप ले सकते हैं, तो ज़रूर चेकआउट करिएगा और लिंक है वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। PC jewellers forty seven rupees fifteen पैसे पे trade कर रही है दोस्तों, और आज भी देखिए काफ़ी अच्छा मूवमेंट रहा है। ट्वेल्व अगस्त तक इसके अर्निंग रिजल्ट आने हैं, जबकि कंपनी की फाइनेंशियल कंडीशन इतनी अच्छी नहीं रही थी, फिर भी इतना ज़्यादा चार्म जैसे ग्रोथ क्यों है, तो इसके बारे में जो कंपनी ने क्लैरिफाई किया कि उनका जो ग्रोथ है इस टाइम पे वो काफ़ी अच्छा चल रहा है, वो एक्सपोर्ट अच्छे मात्रा में कर पा रहे हैं। अपने India में भी दोस्तों इसके 41 showroom है, तो काफ़ी अच्छी खासी इस मतलब स्मॉल कैप में आती है, फिर भी अच्छा खासा परफॉर्म कर रहा है। इस वजह से ग्रोथ जो है इस शेयर में काफ़ी बड़ी हमको देखने को मिल जाती है। तो सेबी ने इनसे पूछा भी कि इतनी ज़्यादा तेज़ी से भाई ग्रोथ क्यों हो रही है, तो कंपनी ने उस पर क्लेरिफाई किया कि ग्रोथ जो है वो नॉर्मली है, लोग इन्वेस्टमेंट ज़्यादा कर रहे हैं तो उसका एक जो ग्रोथ है वो होती है और वो सही दिख रही है। आपको चार्ट में भी देखने को मिल जाएगा दोस्तों कि लगातार इसमें लगातार जो है इन्वेस्टमेंट आ रही है। अब आपको कैसे पता लगेगा, जैसे आप देखिए दोस्तों ये जुलाई का पूरा मंथ देखिए और इसमें बार्स देखिए, आपको बड़े बड़े ग्रीन कैंडल दिख रहे होंगे, इनको हम ग्रीन काउंट करेंगे। जो ये सभी कैंडल दिख रहे हैं आपको, ये एक तरीके से ये जितने भी कैंडल हैं ये सभी जो हैं दर्शाते हैं कि कितना ज़्यादा शेयर में निवेश आया है और यहाँ पे आपको वॉल्यूम देखने को मिल जाएगा। तो 10.427 मिलियन वॉल्यूम दिख रहा है, वो आज के दिन का है सिर्फ, तो काफ़ी बड़ी बात है। इस हिसाब से जो इन्वेस्टमेंट आ रही है वो लगातार बड़ी तेज़ी से आई जा रही है। तो मैंने आपको देखिए कुछ टारगेट बताए थे, कुछ ब्रेकआउट पॉइंट बताया था कि थर्टी वन रुपीज़ फिफ्टीन पैसे को ब्रेक करेगा, उसके बाद शेयर रुकेगा नहीं। तो थर्टी फोर रुपीज़ का टारगेट हिट हुआ, फोर्टी का टारगेट हिट हुआ, अब फोर्टी फोर रुपीज़ का भी टारगेट आज ऑलमोस्ट हिट ही था, पर शेयर फोर्टी थ्री रुपीज़ फिफ्टीन पैसे पे trade कर रहा है। लगातार जो इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट आ रही है दोस्तों, तो ये भी ध्यान रखिए कि जब प्रॉफिट बुकिंग आएगी तो शेयर थोड़ा डाउन भी आएगा। उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपको जितने भी ये रेजिस्टेंस लेवल होते हैं, मतलब जितने पे प्रॉफिट बुकिंग के चांसेस होते हैं, मैंने ये जो अभी देखिए फिफ्थ रेजिस्टेंस लेवल इसका थर्टी सिक्स रुपीज़ सिक्सटी पैसे पे था, शेयर ने उसको ऑलरेडी ब्रेक कर दिया है और फोर्टी रुपीज़ फिफ्टीन पैसे का जो टारगेट था मेरा वो भी ऑलरेडी हिट हो चुका है। तो अब जो आगे के टारगेट हैं वो फोर्टी फोर रुपीज़ फिफ्टीन पैसे को लेके चल सकते हैं आप कल के लिए। पर अब आपको थोड़ा इसमें सतर्कता के साथ, मतलब ध्यान रखते हुए रखना है, अपनी होल्डिंग को मॉनिटर करते रहना है। मार्केट ओपन होने से पहले इसमें स्टॉप लॉस लगा लेना है कि इससे ज़्यादा अगर डाउन आता है तो आपका एग्जिट हो जाए। इस वजह से आपको रेंज जो है वो आपको यहाँ पे मैं बताता हूँ चालीस रुपये से लेके, मतलब चालीस रुपये और उससे थोड़ा सा ऊपर नीचे कर सकते हैं, पाँच पैसा दस पैसा, वहाँ पे आपको स्टॉप लॉस लगा लेना है ताकि जो आपने अभी गेन किया है तेईस रुपये से यहाँ तक वो आपका व्यर्थ ना जाए और आप इसमें अच्छा रिटर्न बना पाएँ। तो इस चीज़ को ध्यान रखिए। बाकी अगर मैं कंपनी के बारे में बताऊं दोस्तों, तो कंपनी का देखिए क्लियर फंडा ये है दोस्तों कि कोविड से पहले इसका जो कंडीशंस था वो बहुत बेहतरीन था, ऑलमोस्ट कह लीजिए अच्छी परफॉर्म कर रही थी, ज़्यादा दिक्कत नहीं थी। कोविड ने इसका धीरे धीरे काम ख़राब किया, काफ़ी ज़्यादा नंबर इसके ख़राब हुए। जबकि बीच में देखिए जब जून में लॉकडाउन लगा था, क्योंकि कुछ भी किसी को समझ में नहीं आ रहा था, फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ था कि सारी दुनिया पूरी तरीके से बंद है, तो उसमें जो कंपनी ने सेल किया था वह 61 करोड़ का, एक्सपेंसेस थे इसमें 57 करोड़ के, 4 करोड़ का इसको ऑपरेटिंग से प्रॉफिट आया था। ओवरऑल में जाते हुए 74 करोड़ का लॉस था इसको, क्योंकि इंटरेस्ट भी काफ़ी रहता है और फिर उसके बाद बाकी चीज़ें भी आ जाती हैं, इसमें डेप्रिसिएशन भी ऐड है। तो चीज़ों पे डेप्रिसिएशन तो आपको क्लियर ये पता होगा कि जो अच्छे मेटल हैं, जैसे मेटल कह रहा हूँ मैं, जैसे ज्वेलरीज हैं, जैसे गोल्ड हो गया, डायमंड हो गया, सिल्वर हो गया, इनकी वैल्यू से ये डेप्रिसिएशन नहीं है दोस्तों। ये बाकी इसके मटेरियल कॉस्ट में जिनकी वैल्यू घट सकती है उस पर डेप्रिसिएशन लगता है। तो वो चीज़ थी, वो भी नाइन करोड़ की थी, फिर इंटरेस्ट भी था, तो वो सब होने के बाद छब्बीस, देखिए छब्बीस करोड़ इसका अदर इनकम से भी आया था, तो फिर भी नेगेटिव में था।
और ये काफ़ी टाइम तक तब से कोविड का ही चल रहा था। अब सीन जो है धीरे धीरे क्लियर हुआ है, तो अभी भी इसका जो डाटा है अब अब में आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि इस कंपनी को काफ़ी खर्च करना पड़ा है अभी, उस हिसाब से सेल बहुत कम किया है, तो इस वजह से ओवरऑल में नेगेटिव में नंबर इसके दिखाई पड़ते हैं। तो इसी वजह से दोस्तों अगर हम देखें इसकी अगर पुरानी कंडीशन 2012 से कंपनी का डाटा देखेंगे आप, तो आपको देखने को मिलेगा कि 2018 तक क्या ही बहुत शानदार कंपनी ने परफॉर्म किया। 2019 में भी सेल अच्छे नंबर पे थे, पर यहाँ पे आपको दिखेगा प्रॉफिट मार्जिन बहुत कम हुआ और ओवरऑल में आते हुए बस एक करोड़ का प्रॉफिट आया था कंपनी को। फिर 2020 का देखा जाए तो 83 और 21 का देखा जाए तो 62, और करंटली अभी जो मार्च का था जो अभी बीता है तो उसमें कंपनी को जो लॉस आया 391 का आया, क्योंकि आपको पता ही होगा कि जो कोविड की सिचुएशन थी वो तो मार्च 2020 से ही ख़राब होनी शुरू हो गई थी, पर वो चीज़ जो है वो काउंट होती है 21 में, तो उसका इफेक्ट हमको देखने को मिलेगा। यहाँ पे गवर्नमेंट ने इनको थोड़ा रियायत बरती, उस वजह से इसकी कंडीशन बेटर हो गई, पर यहाँ पे जो था कंडीशन और ख़राब ही थी, तो उसकी वजह से ओवरऑल में ख़राब ही डाटा हमको देखने को मिला है, तो इस वजह से कंडीशन ख़राब हुई। बाकी आपको दोस्तों अभी जो टारगेट मैंने बताया उसको ध्यान में रखना है। स्टॉप लॉस आप इसको फोर्टी रुपीज़ के अराउंड लगा सकते हैं, ताकि आपका अगर इससे प्रॉफिट बुकिंग आती है तो आप इसमें प्रॉफिट बुक कर लेंगे। पर ये ब्रेकआउट इतना शानदार था दोस्तों, तो देखिए कितना अच्छा ग्रोथ ऊपर कर रहा है। अगर ये फोर्टी फोर रुपीज़ फिफ्टीन पैसे, फोर्टी फाइव पैसे को भी ब्रेक करता है तो उसके बाद जो लेवल है वो फोर्टी सिक्स रुपीज़ सेवेंटी पैसे पे, मतलब दोस्तों अब प्रॉफिट बुकिंग के जो चांसेस हैं इन लेवल पे ज़्यादा बन चुके हैं। अगर इनको भी ब्रेकआउट करके ऊपर क्लोजिंग दे देता है तब तब कुछ नया हो सकता है, तब ये शेयर और ऊपर जा सकता है। पर फिलहाल जो हमको चीज़ें नज़र आ रही हैं चार्ट में वो यही जोन है कि फोर्टी फोर रुपीज़ फोर्टी फाइव पैसे के अराउंड प्रॉफिट बुक करो और फोर्टी सिक्स रुपीज़ कुछ इतना ज़्यादा दूर नहीं है, तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको इसमें बन के चलना पड़ेगा। यही टोटल अपडेट हो जाएगा पीसी ज्वेलर्स पे। और इतनी अच्छी कॉल के लिए ज़रूर वीडियो को लाइक करिए और शेयर भी करिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी पता चल सके कि ऐसी जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे बताई जाती हैं। और ऐसी हमने बहुत सारी कंपनियों के बारे में बता रखा है, तो उनको भी ज़रूर चेकआउट करिए। Thanks for watching.